जय हिंद सभी प्यारे विद्यार्थियों को, मैं SANJEEV SINGH, आप सभी का स्वागत है आपके अपने youtube channel Examexplorers पर। और आज का देखिए नया चैप्टर है आपका SSC GD, police, UPSC, तमाम वैकेंसियों के लिए जो अर्थमेटिक जहां पर भी आता होगा वहां पर नंबर सिस्टम 100% आता है। ठीक है, तो देखिए नंबर सिस्टम में आज का जो टॉपिक है आपका, वो टॉपिक है DIVISBILITY RULE, भाजकता का नियम। कौन सी संख्या किस संख्या से कटती है, उस संख्या को आज हम आपको पहचान बच-, पहचान करवाएंगे और जानेंगे आप कि किस संख्या से कौन संख्या कट सकती है, उसको किस तरह से हम पहचान सकते हैं। ठीक है, तो यहां पर लिखा है DIVISBILITY RULE ऑफ टू, मतलब दो से कटने वाली संख्याएं या दो से विभाजित होने वाली संख्याएं। तो देखिए आप पहली चीज अपने कॉपी में नोट कर लीजिएगा कि कोई भी संख्या छोटी हो या मेरे भाई बड़ी हो संख्या, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, संख्या छोटी हो या संख्या बड़ी हो, लेकिन डिपेंड यह करता है कि जो संख्या दी गई है, जो संख्या दी गई है, मान लीजिए यहां पर कोई संख्या है, ठीक है, इतनी बड़ी संख्या है और या तो इतना बड़ा हो, कोई दिक्कत नहीं आपके लिए। जो भी संख्या दिया गया है, इस संख्या के लास्ट में जो दो नंबर लिखे गए हैं, ये दोनों नंबर क्या, सॉरी दो नंबर नहीं, यहां पे जो इकाई अंक लिखा है, जो यूनिट डिजिट लिखा है, ये संख्या या तो इवन होना चाहिए या तो जीरो होना चाहिए। ठीक है, संख्या छोटी हो या संख्या बड़ी हो, उस संख्या का जो यूनिट डिजिट है, यूनिट डिजिट है वो इवन नंबर होना चाहिए या तो फिर जीरो होना चाहिए। अगर इवन या जीरो में से कोई है तो संख्या 100% आपकी दो से विभाजित होगी। तो चलिए अब बात करते हैं, वहां पर हम पहचानेंगे कि जो क्वेश्चन दिया गया है उस क्वेश्चन में कौन सी संख्याएं दो से कटने वाली हैं और कौन सी संख्याएं दो से कटने वाली नहीं है। देखिएगा, अगर हम पहले क्वेश्चन की बात करें तो यहां पर यूनिट डिजिट क्या दिया है भाई, 8 दिया है, और 8 आपका क्या है, 8 आपका एक इवन नंबर है, 8 आपका एक सम संख्या है। अगर ये सम संख्या है तो 100% दो से विभाजित होगा, 100% दो से विभाजित होगा। आ रहा समझ में? अब देखिएगा हम सेकंड क्वेश्चन पर आते हैं और यहां पर हम पूरी संख्या को नहीं पढ़ेंगे ना, पूरी संख्या में हम भाग देंगे, वो तो फिर बेवकूफी कहलाएगी हमारी ना। शॉर्टकट का मतलब क्या होता है, कहां से चीजों को हम पकड़ लें कि वहां से मेरा काम हो जाए और मैं आगे फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पर फोकस करूं। अगर सेकंड क्वेश्चन पर देखा जाए तो यहां पर यूनिट डिजिट आपका क्या है भाई, 6 है, और अगर ये 6 है तो मुझे इतना ज्ञान है कि अगर इवन नंबर की कोई बात कर दे, इवन नंबर की अगर कोई बात कर दे तो इवन नंबर क्या होता है, 2 4 6 8, यही आपके सम संख्या होते हैं। और आपको पता है कि ये क्या है आपका, ये आपका है 0। तो अगर लास्ट में कहीं पर इनमें से कोई दिख जाए या पर 0 दिख जाए तो फिर आप तुरंत कहेंगे ये तो सम संख्या या 0 है। पूरे संख्या पर आप इधर की संख्या और नंबर पर ध्यान देना छोड़ ही दीजिए। ठीक है, यहां पर अगर आप ध्यान देंगे तो आपको दिखेगा 6, और 6 को देखते ही आप कहेंगे सम संख्या है तो 100% ये 2 से विभाजित होगा।
ठीक है, अब आएंगे तीसरे क्वेश्चन पर और तीसरे क्वेश्चन का देखेंगे इकाई का अंक क्या दिया है भाई, सेवन। ये आपका जो सेवन है यह एक ऑड नंबर है, यह एक विषम संख्या है और विषम संख्या है तो ये दो से विभाजित आपका, सॉरी दो से विभाजित नहीं होगा, दो से विभाजित नहीं होगा। ठीक है, अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर और अगले क्वेश्चन पर आएंगे, देखेंगे इसका यूनिट डिजिट क्या है आप, तो यूनिट डिजिट आपको यहाँ पर सिक्स देखेगा और सिक्स देखते ही बताएंगे यह इवन नंबर है और अगर इवन है तो हंड्रेड परसेंट दो से विभाजित होगा। ठीक है, तो ये तरीका था आपका पहचानने का। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। चलिए अब देखिए अगला आपका लिखा है तीन से भाजकता का नियम, तीन से विभाजित होने वाली संख्याएं। अब देखिए कैसे पहचानेंगे आप कि कौन सी संख्या तीन से कटने वाली है या कौन सी संख्या तीन से कटने वाली नहीं है। चलिए ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले देखिए कोई भी संख्या दिया गया हो, कोई भी संख्या दिया गया हो, फिर वही बातें कि पुरानी सॉरी संख्याएं छोटी हों या संख्याएं बड़ी हों, डिपेंड वो नहीं करता। जो संख्या दी गई है इन संख्याओं के नंबर को आप क्या करेंगे, इन संख्याओं के नंबर को आप जोड़ेंगे। ठीक है, इन संख्याओं के नंबर को आप जोड़ेंगे और जोड़ने के बाद जो आपको वैल्यू मिल रही है, जो आपको वैल्यू मिल रही है वो वैल्यू अगर तीन से कट रही है, अगर वो वैल्यू तीन से कट रही है तो पूरी संख्या आपकी तीन से कट जाएगी, पूरी संख्या आपकी तीन से कट जाएगी। अगर उनको जोड़ने पर जो मुझे नंबर मिल रहा है या मुझे जो संख्या मिल रहा है वो संख्या अगर तीन से विभाजित नहीं है तो मेरे भाई वो संख्या तीन से डिवाइड नहीं होगी। आइए आपको दिखाते हैं कैसे। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं आपको यहाँ पर अगर समझा दूं तो एग्जाम्पल के लिए देखिएगा, फिलहाल क्वेश्चन तो लिखा है लेकिन क्वेश्चन से पहले आइए कुछ समझाते हैं आपको। जैसे लिखा रहे हैं यहाँ पर टू वन थ्री फोर टू, इस तरह से कोई संख्या लिख दिया जाए, इस तरह से कोई संख्या लिख दिया जाए और मैं पूछूं आपसे कि भाई क्या ये संख्या तीन से डिवाइड होगा, तो आप कहेंगे यार अभी तो आपने बताया था हमको कि जो संख्या दिया गया है इस संख्या के नंबर्स को जोड़िए। अगर हम इसको जोड़ेंगे तो दो और एक तीन, तीन तीन छह, छह चार दस, दस दो कितना हो गया, बारह हो गया। और बारह अगर और भी नहीं जोड़ना चाहते, और भी अगर हम नहीं कंफ्यूज हैं कंफ्यूज हैं जोड़ने में, तो बारह में क्या करेंगे हम तीन से भाग देंगे। और इतना तो मुझे पता है कि बारह में तीन से भाग जाएगा कि नहीं जाएगा। इनको हमने ऐड किया आया ट्वेल्व, ट्वेल्व में हम थ्री से डिवाइड करेंगे तो ये पूरी तरह से कट जा रही है, तो हम कहेंगे ये संख्या पूरी तरह से डिवाइड होगी। ये पहचानने का तरीका है। जैसे मान लीजिए अगर लिखा रहे टू थ्री वन, छोटा सा एग्जाम्पल टू थ्री वन लिखा रहे, दो सौ इकतीस लिखा रहे, तो आपसे पूछेंगे हम भाई क्या दो सौ इकतीस तीन से कटेगा, तो आप कहेंगे इसको जोड़ दीजिए, दो एक जोड़िए सबको, तो तीन दो पांच एक छह, इसको जोड़ा गया तो क्या आया भाई छह, और छह तीन से कट रहा है तो आप कहेंगे दो सौ इकतीस भी तीन से कट जाएगा, दो सौ इकतीस भी आपका तीन से कट जाएगा। अगर यकीन ना हो तो भाग देकर दे सकते हैं, तीन सत्ते इक्कीस होता है, दो बचेगा, और यहां पर अगर दो आएगा तो क्या बन जाएगा ट्वेंटी वन, फिर आपका पूरी तरह से डिवाइड हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं हम कि आप इस चीज को समझ गए होंगे कि जो संख्या दी जाती है उस संख्या के अंकों का योग निकालेंगे, अगर उनके अंकों का योग तीन से डिवाइड होगा तो पूरी संख्या आपकी तीन से डिवाइड हो जाएगी। अब आते हैं हम क्वेश्चन पर, देखिएगा यहां पे लिखा है आपका two three four two one, इस संख्या को चेक करना है क्या तीन से डिवाइड होगा। तो आप कहेंगे इसको पहले जोड़िए, दो और तीन पांच, पांच चार नौ, नौ दो ग्यारह, ग्यारह एक कितना आ गया बारह, इनको जोड़ा गया तो आया ट्वेल्व, और ट्वेल्व तीन से डिवाइड है कि नहीं, आप कहेंगे ट्वेल्व तीन से डिवाइड है, तो अगर ट्वेल्व तीन से डिवाइड है तो ये हंड्रेड परसेंट आपका तीन से डिवाइड हो जाएगा। एक तरीका आपको हम और इससे बेहतर बताते हैं जिसमें आपको जोड़ने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी, आप देखते ही बताएंगे संख्या तीन से कटने वाली है कि नहीं कटने वाली। आइए इसको मिटाते हैं। अब देखिएगा, जैसे मान लीजिए कोई संख्या दिया गया है, हमें इसका योग ही तो चाहिए कि इसका योग तीन से डिवाइड है कि नहीं, यही मुझे चाहिए ना। एक काम करते हैं, इस तीन को तीन से काट सकते हैं, इस एक और दो का योग क्या होता है तीन होता है, तो ये भी कट जाएगा। यहां पर चार दो कितना होता है छह होता है, तो ये भी कट जाएगा। देखिए फिर समझ लीजिए चीजों को आप, यहां पर लिखा था आपका two three four two one, देखिए लिखा है आपका two three four two one, यही संख्या यहां पर लिखा है, आपको काटना है तीन से। तो देखिए पहले तो सोचिए तीन से तीन तो कटेगा ही कटेगा, अब दो और एक को मिलाकर तीन होता है तो ये भी कैंसिल हो गया। चार और दो कितना होता है छह होता है, वो छह भी आपका तीन से कटता है, तो हम कहेंगे पूरी संख्या आपकी तीन से कट रही है, शेष फल कुछ नहीं बच रहा है, शेष फल कुछ नहीं बच रहा है, तो पहली संख्या आपकी डिवाइड होगी तीन से। अगर अगले क्वेश्चन पर हम बात करें तो यहां पर लिखा है two three four two two, अगर देखें तो पहले हम थ्री को थ्री से काट देंगे कि थ्री से थ्री तो कट ही जाएगा। देखिए चार और दो होता है छह, चार दो छह डिवाइड हो गया, यहां पर दो बचा है, यहां पर दो बचा है, और दो दो जोड़ेंगे तो चार होगा, और चार में अगर हम तीन से भाग देंगे तो आपका एक शेष रह जाएगा, और आप कहेंगे उस केस में यह संख्या आपकी डिवाइड तीन से नहीं होगी। ठीक है, आइए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगले क्वेश्चन पर अगर आएंगे आप तो देखेंगे एक संख्या है छह, जो कि छह आपका तीन से डिवाइड होता है, तो हमने छह को काट दिया। आगे देखा जाए तो देखिए चार और दो क्या होता है छह, ये भी आपका कैंसिल हो गया। लेकिन अभी भी देखिए एक आपका शेष बचा है, एक आपका शेष बच गया है, तो हम कहेंगे भाई ये संख्या तीन से डिवाइड नहीं होगी, ये संख्या आपकी तीन से डिवाइड नहीं होगी। आ रहा समझ में?
या अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट हो तो चीजों को हम एक बार और क्लियर कर दे, देख लीजिए कैसे करेंगे। इनको इनको जोड़िए, तीन और दो पांच, पांच चार नौ, नौ दो ग्यारह, ग्यारह दो कितना होगा, तेरह होगा, और तेरह में जब तीन से भाग देंगे तो ये संख्या नहीं कटेगी। तो आप कहेंगे भाई ये नहीं कटने वाली है। इस पर अगर ध्यान दिया जाए तो एक और दो तीन होता है, तीन और चार सात होता है, सात छह कितना होगा, तेरह होगा, और तेरह तीन से नहीं कटेगी तो ये भी संख्या आपकी नहीं कटेगी। ठीक, आप चाहे योग निकाल के कर लें और चाहे उसको ऐसे ऐसे काट काट कर कर लें, जैसे आपको सुविधा पड़े वैसे कर सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है। दोनों चीजें आपके लिए बेहतर हैं। आइए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। यहां पर देखिए, यहां पर लिखा है थ्री, तो थ्री को थ्री हम पहले काट दें। नाइन लिखा है तो नाइन, देखिए जो संख्याएं एग्जैक्ट देखा जाए तीन से कट रही हैं उसको हम पहले ही काट के छोटा कर देंगे, तो थ्री को काट दिया और नाइन को काट दिया। और देखिए तो दो और एक क्या होता है, तीन होता है। सात और दो क्या होता है, नौ होता है। यहां पर देखिए चार है, यहां पर दो है, कट गया, चार दो छह, कुछ शेषफल नहीं बचा आपको। तो आप कहेंगे ये संख्या हंड्रेड परसेंट तीन से डिवाइड होगी, ये संख्या हंड्रेड परसेंट तीन से डिवाइड होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। यहां देखिएगा, एक और पांच छह, दो और एक तीन, छह खुद कट जाएगा, ये तीन है, ये तीन है, ये तीन है, काट दीजिए सबको तेजी से आप। एक और दो तीन, चार और पांच नौ, चार और दो छह, तो पूरी संख्या आपकी कट गई, शेषफल कुछ नहीं बचा। पूरी संख्या आपकी कट गई, शेषफल कुछ नहीं बचा, तो आप कहेंगे ये संख्या भी आपकी तीन से डिवाइड हो जाएगी। आ रहा समझ में? अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर हम। ठीक है, देखिएगा, अब देखिए पहले हम जो तीन से कटने वाले संख्याएं हैं जो मुझे दिख रहा है पहले उसको काट के हम हटा देंगे। जैसे यहां पर देखिए छह को काट दिया हमने, तीन को काटा और तीन को काटा, और आगे चेक करिए कोई संख्या दिख रहा है। अब कोई संख्या ऐसा नहीं दिख रहा है जो तीन से कटने वाला हो, लेकिन अगल बगल का सहयोग करके जो कटेंगे उनको काटेंगे। चलिए देखा जाए, चार और आठ बारह होता है, बारह तीन से कट गया। देखिए चार चार आठ और एक ये नौ होता है, आठ सात पंद्रह, पंद्रह तीन से कट जाता है, दो और चार छह, छह तीन से कटता है, एक और पांच छह, पांच और एक छह, देखिए सब कट गया, लेकिन यह एक आपका छूट गया है। ध्यान से देखिएगा, एक आपका छूट गया है, तो आप कहेंगे ये संख्या आपका तीन से विभाजित नहीं होगा, ये संख्या आपका तीन से विभाजित नहीं होगा। अगर आपको यकीन ना आए तो आप सबको जोड़ जोड़कर देखिए कौन सी नंबर मिलती है, और जो नंबर आपको यहां पर मिलेगा उसमें तीन से डिवाइड करिएगा, आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि आप इस चीज को समझ गए होंगे। अब बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चन पर। अब देखिए यहां पर लिखा है चार से भाजकता का नियम। आपने दो देखा, तीन देखा, अब लिखा है चार से भाजकता का नियम। कौन सी संख्या ऐसी है जो चार से विभाजित होगी?
चार से भाजकता का नियम दिया है, तो आप चीजों को समझिएगा, फिर से देखिएगा। कोई संख्या, फिर से वही पुरानी बातें आपसे हम दोहराएंगे, याद करिए हमारी बात को। कोई संख्या कभी बड़ी भी आ सकती है, कभी छोटी भी आ सकती है, लेकिन जो संख्या दिया हो उस संख्या के लास्ट में हम चेक करेंगे, उस संख्या के लास्ट में जाएंगे और जो दो नंबर यहां पर दिए गए हैं, जो दो नंबर यहां पर दिए गए हैं, अगर वो दोनों नंबर चार से विभाजित हैं, अगर वो दोनों नंबर चार से विभाजित हैं तो पूरी संख्या आपकी चार से कट जाएगी, पूरी संख्या आपकी चार से कट जाएगी। अगर कोई पूछे आपसे, कोई इतना बड़ा नंबर दे दे आपके सामने कि क्या ये संख्या चार से कटेगी, तो आप पूरे संख्या पर ध्यान मत दीजिएगा, जो संख्या के लास्ट के दो डिजिट हैं उस पर फोकस करिएगा और मन ही मन अपने सोचिए क्या ये चार से कटने वाली है कि नहीं है। तो इतना तो आपके पास ज्ञान है कि चार से कौन सी संख्या कटेगी, तो लास्ट के दो नंबर को आप चेक करेंगे और उस दो नंबर को गेस करके बता देंगे कि हाँ अगर ये कट रहा है दोनों नंबर तो पूरी संख्या उसकी कट जाएगी। या तो या तो ये ना देकर, या तो ये ना देकर आपसे पूछ ले, या तो ये ना देकर आपसे कह दे कि बताइए क्या संख्या चार से कटेगी और लास्ट में लिखा रहे दो जीरो, लास्ट में क्या लिखा रहे दो जीरो। या तो जो नंबर दिए गए हैं वो नंबर चार से कटे, या तो उसके लास्ट में दो ठो जीरो लिखा हो तो भी हम कहेंगे ये संख्या आपकी चार से कट जाएगी। तो भी हम क्या बोलेंगे, ये संख्या आपकी चार से कट जाएगी। आ रहा समझ में? तो ये सारी चीजें आपको हम समझा दिए हैं। अब आते हैं क्वेश्चन पर। चलिए देखिए पहला क्वेश्चन क्या है आपका, यहां पर लिखा है फोर थ्री सेवन डबल जीरो। तो हम पूरे संख्या पर ध्यान नहीं देंगे क्योंकि इतना बेवकूफ हमने है नहीं, चीजें हम समझ चुके हैं। अब सीधे जो पॉइंट की चीजें हैं, जो पॉइंट वाली बातें हैं, केवल उस पर फोकस करेंगे। अब इस संख्या के लास्ट में देखा हमने क्या दिखा, मुझे दो जीरो दिखा और तुरंत मुझे बात दिमाग में आएगा यार ये तो बताया गया था ना कि जब कोई संख्या दिया रहे और उस संख्या के लास्ट में दो जीरो रहे तो वो संख्या तो चार से कट जाती है, तो ये संख्या हंड्रेड परसेंट चार से कट जाएगी। अब आगे जाएंगे तो देखेंगे यहां पर वन है, यहां पर टू है, ये क्या हो गया आपका ट्वेल्व, और ट्वेल्व क्या चार से कटता है कि नहीं कटता है? पूरे संख्या पर ध्यान नहीं देंगे, यहां पर वन है, यहां पर टू है और ये बन गया ट्वेल्व, और ट्वेल्व चार से विभाजित होता है तो ये संख्या पूरी चार से कट जाएगी। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। यहां पर एट है, यहां पर एट है, अगर 88 में हम देखें, 88 देखें तो चार से कट जाएगी। 88 क्या है भाई, चार से कटने वाली संख्या है, तो पूरी संख्या आपकी चार से डिवाइड हो जाएगी। ठीक है, चलिए यहां पर लिखा है फोर और सिक्स, ये 46 लिखा है। अगर 46 में मेरे भाई चार से भाग देंगे हम तो चार एक कम चार होगा और छह बचेगा, और छह में जब चार से भाग देंगे तो छह में चार से भाग देने पर दो शेष बच जाएगा, और ये संख्या आपकी चार से डिवाइड नहीं होगी, ये संख्या आपकी चार से डिवाइड नहीं होगी। आगे देखिएगा, यहां पर लिखा है 24, यहां पर क्या लिखा है 24, और 24 क्या चार से डिवाइड होगा? तो आप बताएंगे जी 24 चार से डिवाइड होगा तो पूरी संख्या आपकी चार से कट जाएगी।
ठीक, अब देखिए आखिरी में यहां पे लिखा है दो जीरो, और आपको अभी हम कुछ देर पहले बताए थे कि या तो जो नंबर लिखे गए हैं वो चार से डिवाइड हो दोनों, या तो लास्ट में दोनों नंबर क्या हो, जीरो जीरो हो, तो भी वो डिवाइड होगा। तो इस तरह से हम देखेंगे कि लगातार देखा जाए तीन संख्याएं स्टार्टिंग के कटेंगी और दो संख्याएं लास्ट की, और यही वाला क्वेश्चन जो आपका डी है ये आपका चार से डिवाइड नहीं होगा। ठीक है, इस सारी चीजों को आप समझ गए होंगे। रुक गया, चलिए अब यहां पर देखिए, यहां पर लिखा है DIVISBILITY RULE ऑफ फाइव, पांच से कटने वाली संख्याएं। तो कौन सी संख्या पांच से कटती है, आइए उसके बारे में आपको हम बताएं। मान लीजिए कोई संख्या लिखा गया है और इस संख्या के बारे में पूछा जाए आपसे कि भाई क्या ये संख्या पांच से कटेगी, तो आप इतने बड़े मशीन तो कैलकुलेटर आपके दिमाग में तो रखा नहीं, बस देखते ही बता देंगे हाँ हाँ कट जाएगी या फिर नहीं कटेगी। उसके लिए आपको कुछ ना कुछ आना चाहिए, उसका पहचान क्या होता है। <coughs> तो आप बताएंगे कि पांच से वही संख्या कटेगी कि उसके लास्ट में जो उसका यूनिट डिजिट होता है, जो उसका यूनिट डिजिट होता है वो फाइव हो या तो जीरो हो। जो यूनिट डिजिट होता है या तो खुद पांच हो या तो वो जीरो हो, तभी क्या होगा, पांच से डिवाइड होगा। ठीक है, तो आप इस चीज को समझ गए ना कि कोई संख्या दिया रहे, चाहे संख्या बड़ा हो चाहे संख्या छोटा हो, पूरे संख्या पे मुझे फोकस नहीं करना है, उस संख्या के केवल यूनिट डिजिट पर फोकस करना है कि वो संख्या पांच है कि जीरो। अगर इन दोनों में से कोई एक संख्या मुझे दिख जाएगी तो हम लोग क्या बोलेंगे, ये हंड्रेड परसेंट पांच से डिवाइड होने वाली संख्या है। अगर इन दोनों से अलग कोई और नंबर दिखता है तो हम लोग क्या कहेंगे, ये पांच से नहीं कटेगा। आइए चलिए, क्वेश्चन आपके सामने लगा हुआ है, उस क्वेश्चन के बारे में हम देखकर बताते हैं कौन संख्या पांच से कटने वाली है। देखिए अगर पहले क्वेश्चन की बात करें तो टू थ्री फोर जीरो फाइव लिखा है, लेकिन इतना बड़ा हम गलती नहीं करेंगे कि हम पूरा यहां से पांच से भाग लगाना शुरू करें, इतनी बड़ी गलती हम नहीं करेंगे। हम लोग क्या करेंगे, देखिए हम लोग क्या करेंगे, इसके यूनिट डिजिट पर जाएंगे और देखेंगे यहां पे क्या लिखा है। तो यहां पर लिखा है फाइव, और कुछ ही देर पहले आपको हम बताए हैं कि जो संख्या दी जाती है उस संख्या के लास्ट में उसका इकाई अंक चेक करेंगे, या तो इकाई अंक फाइव होना चाहिए या तो इकाई अंक जीरो होना चाहिए। और फाइव देखते ही हम क्या बोलेंगे कि भाई ये संख्या हंड्रेड परसेंट पांच से कट जाएगी।
ठीक है, आइए अगले क्वेश्चन पर। <coughs> अगले क्वेश्चन पर जब आएंगे तो देखेंगे यहां पर क्या लिखा है, जीरो लिखा है, और जीरो लिखा है तो क्या दिक्कत है, जीरो और पांच दोनों चल जाएंगे ना, तो ये भी संख्या क्या होगी आपकी, पांच से डिवाइड हो जाएगी। ठीक, आगे बढ़िए अगले क्वेश्चन पर। यहां पर लिखा है फाइव, फाइव को देखते ही दिल खुश हो जाएगा और आप बोलेंगे भाई ये तो हंड्रेड परसेंट पांच से कट जाएगा। अब आएंगे आखिर में, यहां देखिए, यहां पर इसका आखिरी डिजिट क्या लिखा है, वन। देखिए आप फाइव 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 कितना लिखा है, फाइव काफी ज्यादा लिखा है, लेकिन लास्ट में क्या कर दिया, एक लगा दिया, तो कोई दिक्कत नहीं है। हमें तो चेक करना है क्या, हमें तो लास्ट का चेक करना है ना कि लास्ट में यहां पर क्या है। अगर एक हो तो क्या है, कोई दिक्कत नहीं है, ये नहीं कट पाएगा। अगर इसी का स्थान पर जीरो होता तो क्या करते हम लोग, ये कट जाता। पांच से वही कटेगा, या तो जीरो हो या तो फाइव हो। कब, लास्ट का डिजिट, लास्ट का डिजिट। आया बात समझ में? चलिए अब बढ़ते हैं आगे। देखिए तेज भले पढ़ा रहे होंगे आपको, लेकिन आपको हर एक चीज समझ में आ रहा होगा, ये मुझे पूरा भरोसा है अपने आप पर, और आप पर भी भरोसा है कि आप भी चीजों को सीख रहे होंगे। अब देखिएगा अगला क्वेश्चन आपका आ गया आपके सामने, DIVISBILITY RULE ऑफ छह, छह से कटने वाली संख्याएं, छह से कटने वाली संख्याएं। तो बताइएगा, सबसे पहले तो ये बताइए कि छह अपने आप में अकेले है कि किसी के सहयोग से बनकर बना है। भाई जो संख्या है आपका छह, क्या छह अकेले पैदा हुआ है, छह अकेले बन गया अपने आप में, कि ये भी किसी के सहयोग से मिलकर बना है? तो आप बताएंगे कि जो सिक्स नंबर है ये मिलकर किससे बना है भाई, दो और तीन का गुणा करके, दो और तीन का गुणा करके बना है क्या, छह। तो छह से वही संख्या कटेगी, छह से वही संख्या कटेगी जो दो से डिवाइड हो और तीन से डिवाइड हो। इसका पहचान क्या है, छह से वही संख्या डिवाइड होगी जो दो से भी कटे और तीन से भी कटे। ये नहीं कि दो से कट गया तो तीन से ना कटे चल जाएगा, या तीन से कट गया तो छोड़ देंगे, दो से भले ना कटे, ऐसा नहीं करेंगे। दो और तीन दोनों से कटे, दोनों से कटे, ये नियम है इसका। दो और तीन दोनों से जो कटेगा वही आपका छह से कटेगा। तो अब देखिए आपके सामने क्वेश्चन है, आपके सामने क्वेश्चन है और क्वेश्चन को कैसे करेंगे आइए समझाते हैं आपको। अगर मैं आपके सामने कोई क्वेश्चन ला के रख दूं, कोई नंबर ला के रख दूं यहां पर, और आपसे पूछ दूं कि भाई क्या ये छह से कट जाएगा, तो आप कहेंगे सर इसको काटने के लिए मुझे दो और तीन से पहले काटना होगा, दो और तीन से काटना होगा। तो सबसे पहले आप किससे काटेंगे? सबसे पहले आप दो से चेक करेंगे कि सबसे पहले आप तीन से चेक करेंगे? बताइए, सबसे पहले आप दो से काटेंगे कि तीन से? आपको पता है कि दो से वही संख्या कटती है जिसके लास्ट में कोई इवन नंबर हो या तो जीरो हो, या तो इवन नंबर हो या तो जीरो हो, वही दो से कटेगी। मान लीजिए अगर यहां पर वन लिखा होता, अगर यहां पर वन लिखा होता तो आप देखते ही कहते सर ये तो दो से नहीं कटेगी। अगर दो से नहीं कट रही है मेरे भाई तो तीन से कट भी जाएगी तो भी कुछ नहीं कर पाएगी। अगर दो से नहीं कट रही है और तीन से कट भी जाए ये तो भी कुछ नहीं कर पाएगी। इसलिए सबसे पहले हम चेक करेंगे किससे, दो से। अगर दो से कटता होगा तभी हम आगे चेक करेंगे तीन से कटने के लिए। अगर दो से नहीं कट रहा है तो हम आगे चेक करना छोड़ देंगे। बाय द वे हम चेक करें, बाय द वे हम चेक करें और वो तीन से डिवाइड भी हो जाए तो क्या फर्क पड़ता है, कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि नियम क्या लिखवाया गया है कि दो और तीन दोनों से डिवाइड होना चाहिए। तो सबसे पहले हम दिमाग लगाएंगे अपना, कभी गलती ये ना करिएगा कि पहले तीन से ही काटना शुरू कर दें। तीन से अगर कट भी जाता है तो फिर दो से आप काटेंगे, और दो से कब काटेंगे आप, क्योंकि दो से आपको पता है कि लास्ट में जीरो और इवन नंबर चेक करना है मुझे। तो सबसे पहले आप दो ही से चेक करिएगा। अगर दो से कटता है तो आगे चेक करेंगे, अगर दो से नहीं कटता है तो वहीं छोड़ देंगे। ठीक है, अब आइए आगे हम क्वेश्चन पर चलते हैं। देखिए यहां पर अगर देखा जाए तो इसका इवन नंबर देखें तो भाई क्या है, दो। और दो को देखते ही हम लोग बोलेंगे यार ये तो दो से कट रहा है। अगर दो से कट रहा है तो आगे चेक करेंगे कि हो सकता है तीन से भी कट जाए। दो से तो कट ही रहा है, अगर तीन से भी कट गया तो छह से तो कटना इसका फिक्स हो गया। आइए तीन से काट के देखें तो तीन से देखिए तीन तो पहली बार कट जाएगा, तीन ये भी कट जाएगा। यहां देखें तो दो और एक तीन हो गया, चार और दो छह हो गया। यह संख्या पूरी तरह से तीन से भी डिवाइड है। दो से तो पहले ही कट रही थी, दो से तो पहले ही कट गई थी और तीन से भी कट गई, तो यह संख्या आपकी छह से डिवाइड हो गई। आया समझ में आपको? चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। दूसरा क्वेश्चन देखा जाए तो इसका इकाई अंक क्या है, एक है। इसका इकाई अंक क्या है, इसका इकाई अंक एक है आपका। तो आप एक देखते ही बोलेंगे भाई ये दो से नहीं कटेगी, ये दो से नहीं कटेगी। अगर तीन से कट भी जा रहा है तो छह से थोड़ी कट पाएगी, क्योंकि छह से वही कटेगी जो दो और तीन दोनों से कट जाए। लेकिन आइए चेक कर लेते हैं आपके तसल्ली के लिए। देखिए यहां पर तीन से तो तीन पहले काट देंगे हम, सात और दो नौ होता है, एक और दो तीन होता है, दो और एक तीन होता है। तो देखिए तीन से तो पूरी तरह से कट रहा है लेकिन दो से नहीं कट रहा है, तो हम कहेंगे भाई ये छह से नहीं डिवाइड होगी, ये छह से नहीं डिवाइड होगी। आया समझ में आपको? अब चलिए अगले क्वेश्चन पर देखिए ध्यान से। अगले क्वेश्चन पर जब हम आएंगे तो यहां पर देखेंगे क्या लिखा है, एक, और एक देखते ही क्या बोलेंगे, ये संख्या दो से डिवाइड नहीं होगी, ये संख्या दो से डिवाइड नहीं होगी। अगर दो से नहीं हो रही है तो तीन से हो भी जाएगी तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता हमको, क्योंकि काटना है मुझे छह से, और छह से नियम यही कहता है कि दो और तीन दोनों से कटना चाहिए, और दो से नहीं कट रहा है, तीन से कट भी गया तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आइए एक बार चेक कर लेते हैं। जैसे तीन से तीन कट जाएगा, चार और दो छह हो गया, पांच और एक छह हो गया। तीन से तो कट रहा है लेकिन दो से नहीं कट रहा था, इसको क्या करेंगे हम, कैंसिल कर देंगे कि ये छह से डिवाइड होने वाली संख्या नहीं है आपकी। यहां पर देखिएगा यहां पर देखा जाए तो देखिए तीन से तो तीन कट जाएगा, दो और एक तीन कट गया, लेकिन इसका जो यूनिट डिजिट है वो क्या है आपका, इसका जो यूनिट डिजिट है वो एक है। अगर एक है तो दो से नहीं कटेगा, तो ये भी आपकी क्या होगी, छह से डिवाइड नहीं होगी। आ रहा समझ में? अब चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। यहां पर देखिए इवन नंबर क्या है इसका, लास्ट का इवन है कि नहीं है भाई, इसका क्या है लास्ट का नंबर, इवन है। तो आप अगर देखेंगे इवन नंबर है तो आप कहेंगे मेरे भाई ये तो दो से कटने वाला संख्या है, ये दो से कटने वाला संख्या है। लेकिन आगे जब जाएंगे कि दो से ही नहीं सर मुझे छह से काटना है, और छह से काटने के लिए दो और तीन दोनों से काटना जरूरी है। तो चलिए दो तो पास हो गया है, लेकिन अभी तीन से काटना जरूरी है। चेक करते हैं तीन से, आइए पहले तीन को तीन से काट दें, चार और दो छह होता है, यहां पर देखिए एक और दो तीन होता है, आठ और एक नौ होता है, इधर सात बचा है, इधर पांच बचा है, सात पांच बारह होता है, और पूरा पूरा कट गया तीन से, तो ये संख्या आपकी छह से डिवाइड होगी, ये संख्या आपकी छह से डिवाइड होगी। ठीक है, तो चलिए यहां तक आपने पढ़ लिया है, DIVISBILITY RULE आप सिक्स तक आप पढ़ लिए हैं। इसके आगे आपका बचा हुआ है सेवन बचा है, एट नाइन, भाई दस से तो आप जानते ही हैं, दस से कौन संख्या कटती है, जो लास्ट में जीरो रहे। ठीक है, तो दस काम नहीं करवाएंगे, बड़ा आसान है। तो सात हो गया, आठ हो गया, नौ हो गया, ग्यारह हो गया, बारह हो गया, तेरह हो गया, तमाम इसके आगे क्वेश्चन हम करवाएंगे आपको, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो चलिए आज की क्लास आपकी हम यहीं पर ब्रेक करते हैं। इसका जो टाइमिंग है आपका, वो आपका टाइमिंग है कितना बजे भाई, पाँच बीस से है, कभी दस पाँच दो पाँच मिनट आगे पीछे हो जाता तो कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो आप अपने टाइम पर डेली क्लास को लिया करिए और पढ़ाई को कंटिन्यू करिए, क्योंकि आज ही ये न्यू स्टार्ट हुआ है, स्टार्ट हुआ नंबर सिस्टम, और नंबर सिस्टम का पहला टॉपिक आपका DIVISBILITY RULE है। इसके बाद हो सकता है प्राइम नंबर आएगा, यूनिट डिजिट आएगा, नंबर ऑफ जीरो आएगा, क्यूब रूट निकालना रहेगा, स्क्वायर रूट, बहुत तमाम टॉपिक हैं, तो बारी बारी से हम सब आपके सामने लेकर आएंगे। तो चलिए आज की क्लास यहीं पर ब्रेक, उसको ब्रेक करते हैं, उसके बाद कल फिर आपका क्लास इसी टाइम पर चालू किया जाएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।